Friends, Agra B.Ed 1st year का एग्जाम हुए जो है दो महीने से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक रिजल्ट का कोई पता नहीं। स्टूडेंट्स भी बहुत ही पैनिक हो रहे हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि लॉस तो आखिर में स्टूडेंट का हो रहा है। यूनिवर्सिटी जो है इसमें अभी तक कोई भी जवाब नहीं दे रही है। क्या रिजल्ट जो है आपका 26 के पहले आ जाएगा, क्या जो है रिजल्ट कल तक आएगा या फिर रिजल्ट जो है आपको 26 के बाद देगा, इन सभी के बारे में जो है आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड आप लोग को भी कुछ ना कुछ अब करना होगा, वो सारी चीज़ें जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को हिट कर दीजिए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं स्कॉलरशिप को लेकर के। आप लोग सब जानते हैं कि स्कॉलरशिप का जो लास्ट डेट है वो 26 है, 26 दिसंबर को है लास्ट डेट, वो खत्म हो जाएगा। और आप लोग ये भी जानते हो कि स्कॉलरशिप का दो बार डेट ऑलरेडी एक्सटेंड हो गया है, आगे एक्सटेंड होगा कि नहीं कोई नहीं जानता, इसके बारे में चांसेस भी कम ही लग रहे हैं अभी। तो जो agra university के agra university है वो स्टूडेंट के बारे में क्या सोच रही है या नहीं सोच रही है समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि अभी तक दो महीने के ऊपर होने के बाद भी रिजल्ट का कुछ भी पता नहीं है। अगर यूनिवर्सिटी में कॉल किया जाता है तो वो बोल देते हैं जब भी आप कॉल करोगे तो आप बोलेंगे दो दिन में, तीन दिन में आएगा, पच्चीस के पहले आएगा, बीस के बाद आएगा, इसी तरह का वो डेट देते हैं, एक्यूरेट डेट नहीं देते हैं। बहुत सारे हमारे स्टूडेंट ने जो है agra university में कॉल किया है, जब जब कॉल किया जाता है तब तब वो दो दिन का डेट एक्सटेंड करके बता देते हैं, और जब उस समय जो है एग्जाम जो भी रिजल्ट है वो नहीं आता है। तो हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि यूनिवर्सिटी जो है आखिरकार स्टूडेंट्स के फ्यूचर के साथ क्यों खेल रही है। स्कॉलरशिप में जो भी अमाउंट आएगा उससे बेनिफिट स्टूडेंट को होने वाला है, और स्टूडेंट के बारे में अगर नहीं सोच रही यूनिवर्सिटी तो क्या कर रही है। आप लोगों को एक्चुअली में करना क्या है, जो भी b.ed 1st year के स्टूडेंट है, आप लोगों को भी जो है अपनी बातों को रखना होगा। रखने के लिए आप क्या कर सकते हो, तो या तो यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट कीजिए या फिर अपने कॉलेजेस में बार बार फ़ोन कीजिए और बात कीजिए। वहाँ पे अगर सामने में कॉलेज है तो आप वहाँ जा कर के भी बात कर सकते हो, क्योंकि देखो एक बार अगर स्कॉलरशिप का डेट निकल गया तो फिर उसके बाद से आगे का कोई भी नहीं जानता है, वो आपको मिलेगा नहीं, स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे और जो अमाउंट स्कॉलरशिप का आने वाला है वो आपको नहीं मिलेगा। हमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ये मैसेज कर रहे हैं कि मैम हमने स्कॉलरशिप के भरोसे ही अपना जो है बीएड स्टार्ट किया था, अभी हम फॉर्म भी फिल नहीं कर पा रहे हैं रिजल्ट नहीं आने की वजह से, तो आगे हमारा क्या होगा, क्या हम हमें पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या डेट डेट और एक्सटेंड हो सकता है। तो आप सभी ने जो है हमसे रिक्वेस्ट किया था कि हम जो है ये बातें यूनिवर्सिटी तक पहुंचाने की कोशिश करें। हमने कोशिश की है, हमने फ़ोन भी किया, सब कुछ किया। अब हम ये लास्ट वीडियो आप लोगों के लिए बना रहे हैं ताकि आप लोग भी जो भी स्टूडेंट है b.ed 1st year के agra university के लिए वो थोड़ा सा जागे और कुछ ना कुछ एक्शन आपको लेना होगा। यूनिवर्सिटी में लगातार कॉल कीजिए आप, या फिर वहाँ पे एप्लीकेशन डालिए कि आपको जल्द से जल्द जो है रिजल्ट दिया जाए। ये भी याद रखिए रिजल्ट बन करके रेडी हो गया है, स्टूडेंट ने हमारे कॉलेज में कॉल किया था, उन्हें यही बोला गया है रिजल्ट बन गया है, बस एक से दो दिन में डिक्लेयर कर दिया जाएगा। 20 के पहले ही उन लोगों ने बोला था कि डिक्लेयर होगा, अभी तक कोई भी इसके बारे में आ, हमें तो आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रही है कि होगा या नहीं होगा। तो देखते हैं कि आगे b.ed 1st year का रिजल्ट किस तरह से agra university दे रही है, क्या 26 के पहले देगी जो कि स्टूडेंट के बेनिफिट में रहेगा, और अगर 26 के बाद देगी तो स्टूडेंट्स का लॉस हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, फिर मिलूंगी, till then have a nice.